हेलो फ्रेंड, कैसे हो? आई होप आप बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम बनाएंगे power Bank, जो कि बहुत ही तगड़ा power Bank होने वाला है। तो चलिए फटाफट बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड बता दूं आपको बैटरी लेनी पड़ेगी, जो कि मैं बैटरी यूज कर रहा हूं अट्ठारह छः सौ पचास की लिथियम बैटरी। ये मार्केट में आपको चालीस से पचास रुपये में आसानी से मिल जाएगी, ठीक है। तो मेरे पास पड़ी थी फ्रेंड, तो वही बैटरी मैं यूज करूँगा। जैसा कि आप ये देख सकते हो फ्रेंड, मेरे पास सात आठ बैटरियाँ पड़ी हैं और एक चार्जिंग मॉड्यूल, जैसा कि ये आप देख सकते हो, ये बहुत ही तगड़ा मॉड्यूल है फ्रेंड। ये मार्केट में आपको ये तीस से चालीस रुपये में आसानी से ये मिल जाएगा, ठीक है। तो एक मॉड्यूल मेरे पास और पड़ा है, जैसा कि आप ये देख सकते हो, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ ये वाला, ये भी फ्रेंड आपको तीस से चालीस रुपये में मिल जाएगा। लेकिन एक चीज़ बता दो फ्रेंड, वो वाला जो मैं दिखाया था पहले, वो वाला मॉड्यूल बहुत ही बढ़िया होता है और ये सोल्डिंग वायर है। तो चलिए इसको हम साइड में रखते हैं। अब हम इसकी बैटरी की टेस्टिंग कर लेते हैं फ्रेंड कि कौन सी बैटरी कितनी चार्ज है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से मैं इसे साइड में रख लेता हूँ और ये देख सकते हो फ्रेंड, बैटरी को अट्ठारह छः सौ पचास की लिथियम बैटरी, जो कि बाईस सौ एम एच की तीन वोल्ट की है और ये बैटरी सारी उतनी ही वोल्ट की जितनी ये है, ठीक है। फ्रेंड ये बैटरी मैं बताऊँ तो बहुत ही पावरफुल होती है, ठीक है। आप आसानी से कोई भी गैजेट आप बना सकते हो और इसका बैकअप भी बहुत अच्छा खासा होता है। आप अपने घर में इसे यूज इमरजेंसी लाइट में या ब्लूटूथ में किसी में भी आप इसका यूज कर सकते हो। तो चलिए फटाफट इसकी हम टेस्टिंग कर लेते हैं कि कौन सी बैटरी हमारी चार्ज है, कौन सी नहीं चार्ज है। तो मल्टीमीटर के द्वारा मैं इसे चेक कर लेता हूँ। तो इस मोबाइल की बैटरी को साइड में रखता हूँ और इसको भी साइड में कर देता हूँ और इस पीसीबी को भी साइड में कर देता हूँ और हम मल्टीमीटर का यूज करेंगे। तो फ्रेंड इस मल्टीमीटर को मैं डीसी वोल्ट पे सेट कर देता हूँ, जैसा कि आप ये देख सकते हो। कुछ इस तरीके से डीसी वोल्ट पे सेट करने के बाद में रीडिंग आप लोगों को साफ नहीं दिख रही होगी, तो इसको मैं थोड़ा सा सही से कर देता हूँ, देख सकते हो। तो फ्रेंड चलिए बैटरी को हम चेक कर लेते हैं कौन सी बैटरी कितनी वोल्ट चार्ज है। तो पहले मैं सही से कर लेता हूँ फ्रेंड कि आप लोगों को साफ दिखे, तो इसको मैं सही से कर लेता हूँ। तो फ्रेंड ये बैटरी को मैं लगाऊंगा, आप देख सकते हो ये बैटरी सही से मैं लगाता हूँ इसको। ये बैटरी ज़ीरो पॉइंट चौदह परसेंट ये चार्ज है, यानी डिस्चार्ज है बैटरी। तो इसको भी देख लेते हैं। ये बैटरी हमारी दो, दो बोल्ट दस परसेंट चार्ज है और ये बैटरी देख लेते हैं हम, ये भी बैटरी डिस्चार्ज है, तो इसको हम साइड में रखते हैं और इस बैटरी को देखते हैं। ये बैटरी हमारी फ्रेंड चार्ज है तीन वोल्ट पचासी परसेंट, तो इसको हम यहाँ पर रखते हैं। और फ्रेंड इस बैटरी का तो वो जो पट्टी लगी रहती है इसके अंदर वो निकल चुकी है इन दोनों की, तो इसको हम साइड में रखते हैं, इसको बाद में बनाएंगे और इसको चेक कर लेते हैं। तो ये भी बैटरी हमारी लगभग डिस्चार्ज है, इसको भी हम साइड में रखते हैं और इसको भी देख लेते हैं फ्रेंड।
ये भी बैटरी हमारी डिस्चार्ज है। तो इन बैटरियों को हम अब चार्ज करेंगे, जो हमारा मोबाइल वाला चार्जर है उससे हम चार्ज करेंगे। और ये देख सकते हो फ्रेंड, बहुत ही तगड़ा power bank मॉड्यूल है। ये आपको मार्केट में आसानी से तीस से चालीस रुपये में मिल जाएगा। अगर फ्रेंड आप ऑनलाइन परचेस करोगे तो थोड़ा सा महंगा पड़ेगा ये दोनों, लेकिन फ्रेंड आप अपने अगल बगल के शॉप से, अगर अगल बगल के दुकान से आप ख़रीद रहे हो तो ये आपको ये सस्ते में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड इस बैटरी को मैं चार्ज देख सकते हो, ये बैटरी मैंने चार्ज कर लिया है, जो कि फ्रेंड आप दिखाया था जो आपको ये बैटरी, ये मैंने तीन बैटरी को चार्ज कर लिया है। तो तीन बैटरी आप देख सकते हो फ्रेंड, ये जो बाईस सौ बाईस सौ एम एच की है, तो बाईस तीन है छियासठ, यानी ये छियासठ सौ एम एच की हमारा power bank बन जाएगा, ठीक है। देख सकते हो तीन वोल्ट बीस पॉइंट चार्ज हो चुकी है, जो मैंने पहले आपको दिखाया था। और इसको भी हम दिखाते हैं, ये भी तीन वोल्ट पच्चीस पॉइंट चार्ज हो चुकी है। और इसको भी देख लेते हैं, ये भी फ्रेंड तीन वोल्ट उन्नीस परसेंट ये चार्ज है, ठीक है। तो फ्रेंड ये मैं बता दूं, इसको मैंने अपने मोबाइल के चार्जर से चार्ज किया है, आप भी कर सकते हो बिल्कुल आसानी से, ठीक है। तो फ्रेंड चलिए इसका हम कनेक्शन कर लेते हैं। कनेक्शन बता दूं फ्रेंड आपको करना क्या है, इसको हमें सीरीज नहीं करना है, इसको हम पैरेलल में करेंगे। तो जो इसका प्लस का है इसका हम प्लस में कर देंगे। जैसा कि आप ये देख सकते हो रेड वायर जितने भी हमारे हैं वो प्लस हैं, इसको हम प्लस में कर देंगे कुछ इस तरीके से। और इसमें करने के बाद फ्रेंड जो इसका माइनस है इसका हम माइनस में कर देंगे, तो ये हमारा पैरेलल हो जाएगा, जिससे वोल्ट तो फ्रेंड सेम रहेगा, लेकिन हमारा जो बैटरी का एम्पियर है, जो क्षमता है इसकी बढ़ जाएगी। जैसे कि तीन दिन अगर चलने वाली है तो हमारी बैटरी की कैपेसिटी इतनी बढ़ जाएगी, दोगुनी हो जाएगी, ये हमारी बैटरी करीब छः सात दिन आराम से चल जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड ये पैरेलल में इसका कनेक्शन करने के बाद देख सकते हो वोल्ट इसका तीन वोल्ट तेईस परसेंट चार्ज है, यानी इसका बोल्ट सेम रहेगा फ्रेंड, लेकिन इसका एम्पियर बढ़ चुका है। वो मेरे पास मीटर नहीं, नहीं मैं आपको एम्पियर भी दिखा देता। तो चलिए इसका हम कनेक्शन कर लेते हैं फटाक से। तो ये वाले पीस भी नहीं बल्कि मैं ये वाली लगाऊंगा। इसमें फ्रेंड एक साथ हम दो मोबाइल आसानी से चार्ज कर सकते हैं और प्लस बैटरी को भी हम चार्ज कर सकते हैं। तो इसका कनेक्शन फ्रेंड बिल्कुल ही ईजी है। आपको करना क्या है, इसका जो प्लस है हमारे power bank में प्लस माइनस का निशान दे रखा है, तो उसी तरीके से हम सोल्डिंग कर लेंगे। जैसा कि आप ये देख सकते हो रेड वाला प्लस था और ये ब्लैक वाला माइनस, तो मैंने सोल्डिंग कर लिया है। तो चलिए फटाफट अब अपने मोबाइल का चार्ज करके दिखाते हैं आपको चार्ज हो रहा है नहीं हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से मैं इसको सेट कर लेता हूँ और ये मेरा मोबाइल है, देख सकते हो। तो फ्रेंड मैं दो मोबाइल एक साथ चार्ज करके दिखाऊँगा आप लोगों को। तो ये डाटा केबल है, तो डाटा केबल को कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पर लगाऊँगा और एक डाटा केबल और मैं इसके नीचे वाले में लगाऊंगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको लगा लेना है और लगाने के बाद फ्रेंड आपको मोबाइल में लगा लेना है।
तो कुछ इस तरीके से हम फ्रेंड थोड़ा सा मैं सही से कर दूँ जो कि आपको सही से दिखे। तो कुछ इस तरीके से मोबाइल में एक में लगा दूँगा। फ्रेंड मैं एक चीज़ में बता दूँ, इसको मैं किसी चीज़ में फिटमेंट नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, तो आप कर लेना, या तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताना मैं किसी चीज़ में इसका फिटमेंट करके अच्छी तरीके से आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आ गया हो। तो यहाँ से फ्रेंड ये बटन को हम दबाएंगे तो देखते हैं। तो फ्रेंड दबाने के बाद देख सकते हो हमारी दोनों मोबाइल चार्ज हो रही है, ठीक है। देख सकते हो फ्रेंड हमारे दोनों मोबाइल बिल्कुल अच्छी तरीके से चार्ज हो रही है। फ्रेंड एक एक करके भी देख सकते हो अच्छी तरीके से चार्ज हो रही है, और डबल भी करके आप आसानी तरीके से इसे चार्ज कर सकते हो। देख सकते हो फ्रेंड, फ्रेंड एक एक करके भी आप मोबाइल को चार्ज कर सकते हो, या तो दोनों मोबाइल एक साथ चार्ज कर सकते हो। तो मैं दूसरा वाला फ़ोन भी चार्ज करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो ये वाला फ़ोन जो मेरा है ब्लैक वाला, इसको भी मैं चार्ज करके दिखाता हूँ आप लोगों को। इसको कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पर लगाऊंगा। तो फ्रेंड देख सकते हो ये भी बिल्कुल अच्छी तरीके से चार्ज हो रहा है। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छे लगे, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, और इससे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट।